हेलो दोस्तों, आप लोग सब कैसे हो? आज मैं आया हूँ बिल्कुल लेटेस्ट और न्यू वीडियो के साथ में, और आज जो हम कवर करने वाले हैं वो है रेडमी का नोट 9 mobile को, और हम कनेक्ट करेंगे Samsung की स्मार्ट LED TV के साथ में, और देखेंगे कि Redmi Note 9 को हम अपनी टीवी के साथ कैसे कनेक्ट कर सकते हैं without without any support, without any wire, without आपके इंटरनेट। तो मेरे पास जो रेडमी का नोट 9 mobile है, ठीक है। अब रेडमी का चाहे आपके पास कोई सा भी mobile हो, कोई सा भी सीरीज़ का mobile हो, आप अपनी टीवी के साथ कैसे कर, इसको कनेक्ट कर सकते हो। इस mobile की पिक्चर, सॉन्ग, MP3, मतलब जो भी आप इसमें जो देखते हो वो अपनी बड़ी स्क्रीन पर कैसे देख पाओगे। तो इसी सब चीज़ को मैंने कवर किया है। वीडियो बिल्कुल लाइव है, आप शुरू से लेकर एंड तक बने रहिए, कोई भी स्टेप मिस ना कीजिए। मैं आपका ledtvguru, मेरा यूट्यूब चैनल में आपका फिर एक बार स्वागत है। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे रेड बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पेज पे देख रहे हो तो प्लीज़ फॉलो कर लीजिए, ठीक है। देखो, इतनी मेहनत से वीडियो बनाता हूँ, अगर आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तो कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। हो सकता है आपकी काम की वीडियो ना हो, और जिसकी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब तो कर लीजिए। इतनी सारे ढाई टू फिफ्टी वीडियो मैंने यूट्यूब चैनल पे बनाई हुई है और मेरे करीब फिफ्टी फाइव थाउजेंड सब्सक्राइबर ही है, ठीक है। तो प्लीज़ जितने लोग देख रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपकी कोई क्वेरीज है, अगर आप कोई mobile कनेक्ट नहीं कर पा रहे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, जितना हो सकता है मैं रिप्लाई करता हूँ ना, ठीक है। तो अब करते हैं, वीडियो बिल्कुल लाइव है, और जो हम फिर मैं बता देता हूँ जो कनेक्ट करने जा रहा हूँ वो है redmi mobile, ठीक है। नोट 9, नोट 7 छोड़ दीजिए, सब में सेटिंग सेम रहेगी। कवर करने वाला हूँ मैं Samsung का स्मार्ट LED TV, ठीक है। Samsung और अगर मैं जो आपको जिस mobile से कनेक्ट करके Samsung से बता रहा हूँ ना, तो समझ लीजिए एलजी से भी सेम रहेगा। एलजी और Samsung mobile में टीवी के अंदर में कोई भी सेटिंग नहीं करनी होती, सिर्फ हमें mobile की सेटिंग देखनी होती कि वो कौन सी सेटिंग है जो आपकी टीवी में कनेक्ट करने में हेल्प करती है। टीवी में आपको कुछ भी नहीं छेड़ना सिवाय ओके बटन के, ठीक है। सेम एलजी में और सेम Samsung में, ठीक है। अगर इसके अलावा आपके पास माइक्रोमैक्स का एलईडी है, आपके पास एमआई का है, लॉयड का है, तो वहाँ पे क्या होगा कि आपको टीवी में भी एक एप्लीकेशन ओपन करनी पड़ेगी, mobile में ओपन करनी पड़ेगी, फिर पासवर्ड डालने पड़ेंगे, देन तब जाके वो आपकी कनेक्ट होगी, ठीक है। बट Samsung और एलजी के स्मार्ट LED TV में आप कुछ नहीं करना होता, सिर्फ आपको mobile की सेटिंग ऑन करनी होती है। तो ये प्लस पॉइंट होता है, ठीक है। अगर आपने आपके पास में Samsung की LED TV है तो वेल एंड गुड है, क्योंकि ना तो wire चाहिए उसके लिए, ना आपको इंटरनेट चाहिए mobile कनेक्ट करने के लिए, और डायरेक्ट आपका mobile कनेक्ट हो जाता है आपकी टीवी से।
ठीक है, जिसमें क्या है कि इसका बेनिफिट ये होता है कि मान लीजिए कोई आपके घर में फंक्शन है या किसी की फंक्शंस की वीडियोज़ है, आप गए, ठीक है, वहाँ फ़ोटो लेके आए, तो अब mobile में तो व्हाट्सअप करोगे सबके पास अलग अलग, ठीक है, या फिर आप सारी फैमिली के साथ बैठ के टीवी पे एक बंदा mobile कनेक्ट करके जो भी चला रहा है वो टीवी पर नज़र आ रहा है, तो बड़ी स्क्रीन में सबको दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब आपके पास स्मार्ट LED TV है, आपके पास Android mobile भी है, बट आप कनेक्ट नहीं कर पा रहे हो, आपको पता ही नहीं कनेक्ट कैसे होता है, आपको किसी ने बताया नहीं, या फिर आपको जो आपका प्रीवियस mobile था उसमें आपका हो रहा था, आप नया mobile लिया है उसमें आप कनेक्ट नहीं हो रहा क्योंकि आपको पता ही नहीं इसमें एप्लीकेशंस कौन सी है। तो ये सारे पेन पॉइंट ध्यान रखते हुए मैं सारी वीडियो बनाता हूँ। अब इसमें ज़रूरी नहीं कि हर बंदे की ये जो वीडियो यूजुअल हो, हर बंदे को ए, कि कनेक्ट करना नहीं आता हो, सब मोस्टली सबको आता है, जिनको नहीं आता उसके लिए प्लस पॉइंट है, ठीक है। तो अब करते हैं इस वीडियो को लाइव। पॉज करना है तो अब ये मेरे पास Redmi का 9 mobile है। तो पहले अब mobile की सेटिंग देख लेते हैं। जैसे मैंने बताया टीवी में आपको कोई सेटिंग नहीं करनी है, ठीक है। ये माइक मैंने यूज किया है क्योंकि साउंड आपको अच्छी आए, ठीक है। कई बार कमेंट आ रहे थे कि सर साउंड बहुत धीरे आ रही है, समझ नहीं आ रही है, तो इसलिए मैंने माइक यूज किया, वायर्ड वाला है, कोई बात नहीं, वीडियो अच्छी जाएंगी तो वायरलेस भी ले आएंगे। चलो अब करते हैं वीडियो को लाइव। तो ये आपका Redmi Note 9 mobile है, ठीक है। इसमें क्या करना होगा, जहाँ पे आपके वाईफाई सब कुछ आते हैं, सेटिंग में जाना होगा। अब यहाँ पे सेटिंग्स है, जहाँ पे ये एयरटेल वाईफाई टच लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे आपका सेटिंग का ऑप्शन ऊपर आता है, इसको क्लिक करेंगे। अबाउट फ़ोन है, दिखा देता हूँ। Redmi Note 9 mobile है, बैक करके यहाँ पे आ जाइए। सिस्टम अपडेट है, सिम कार्ड mobile नेटवर्क है, इसके बाद ब्लूटूथ है, इसके बाद पोर्टेबल है, इसके बाद है कनेक्टिंग एंड शेयरिंग का ऑप्शन है, ठीक है। तो Redmi में जो आपका आएगा कनेक्टिंग एंड शेयरिंग का बटन आएगा, जो आपके mobile है, कनेक्टिंग एंड शेयरिंग को आपको ओपन करना होगा। इसको ओपन करने के बाद में आपका कास्ट का ऑप्शन आ रहा होगा सेकंड में। एम आई शेयर है, अगर एम आई का टीवी है तो एम आई से शेयर से कर लीजिए, अगर आपका अदर्स ब्रांड का LED TV है, Samsung का है तो आप कास्ट से आपको कनेक्ट करना पड़ेगा। कास्ट को क्लिक करोगे यहाँ पे, फिर आपको कास्ट पे आपको ऑन करना होगा, सेटिंग में जाना होगा, इसको परमिशन देनी होगी क्योंकि इन्होंने अभी परमिशंस नहीं दे रही है, ऑल परमिशंस आपको देनी पड़ेगी, ठीक है। मीडिया अलाउस परमिशंस, उसके अलावा माइक्रोफोन अलाउ और फ़ोन।
इसके बाद में इसको ऑन कर लीजिए, ठीक है। आपका क्या करना होगा आपको, इसके बाद में आपको ये कास्ट का ऑप्शन ओपन करना है, टर्न ऑन कर लेना है। टर्न ऑन करने के बाद में आपको क्या करना होगा, ठीक है, सर्चिंग मॉडल स्टार्ट कर दिया। अब मेरे पास यहाँ बहुत सारे टीवी लगे, सबके मॉडल मैं सर्च स्टार्ट कर दिए। जो हमें करना है ये साठ इंच का Samsung का बी यू एट थाउजेंड मॉडल है, तो यहाँ पे देखना है साठ इंच का मॉडल्स कहाँ है, ठीक है, वो देख लेते हैं। और Samsung B U eight thousand साठ, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में इसको छोड़ देना है, आपके यहाँ पे एक मैसेज आएगा, ठीक है, ये आ गया, you must grant permission for your device connect over TV, allow deny close Redmi Note nine, तो हमें अलाउ कर देना है। जैसे ही आप, जैसे ही आप रिमोट से अलाउ करोगे आपका ये connecting to Redmi Note nine start हो जाएगा, ठीक है। जो आप mobile में चलाओगे वही आपको टीवी में नज़र आएगा, ठीक है। बिल्कुल सिंपल, सिंपल है, ठीक है। बस यही देखना होता है कि वो mobile में कौन सा फंक्शन, क्योंकि देखो Samsung में अलग वो स-, अलग एप्लीकेशन स्मार्ट व्यू के नाम से आती है, किसी में कास्ट के नाम से आती है, किसी में स्क्रीन शेयर के नाम से आती है, किसी में वाईफाई डिस्प्ले के नाम से आती है। Different different mobile different different नाम से एप्लीकेशंस आती है, ठीक है। तो इस तरह से आप कनेक्ट कर सकते हो। डिस्कनेक्ट करने के लिए आपका mobile का वाईफाई ऑफ कर दीजिए, नेट यूज नहीं होगा तो डिस्कनेक्ट हो जाएगा। अब आपके पास कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। Thank you so much.